इस एपिसोड में दोस्तों बात करने वाले हैं aavas financiers ltd के बारे में एंड कुछ पॉइंट्स हैं जो यहाँ पे थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, काफ़ी सारे जने वैसे बात करते हैं कि यार इस स्टॉक पे डिस्कशन करो। चलो, market cap wise mid cap size company है, आर ओ ई 14.2% पे है, सेल्स ग्रोथ 26% पे है। एक और ब्रॉड चीज़ बताते हैं, जितनी भी अगर आप देखोगे अभी, अगर आप थीम सेक्टर पकड़ते हो तो फाइनेंस और बैंकिंग सेक्टर इनके अंदर बहुत तेज़ी जो है नज़र आ रही है। हमने ही अपने चैनल पे आपके साथ में ऐसे ऐसे स्टॉक्स डिस्कस करे थे जो मुझे लगता है 30% अपसाइड जा चुके हैं। तो वो एक चीज़ है, मतलब थीम तो आपने बिल्कुल सही चुनी है अगर आप aavas financiers को देख रहे हैं तो। कहने का मतलब ये है book value fourteen hundred, four hundred rupees है। स्टॉक का पी 24 पे स्टैंड करता है, इंडस्ट्री का पी 18 पे है यहाँ पे, तो स्टॉक भी अभी फेयरली वैल्यूड है। फिर भी देखो कैसे नीचे गिरता हुआ आ रहा है। गलत बात है, गलत बात है, कर रहे हैं डिस्कस। सेल्स, अ, रेवेन्यू देखो, सॉरी, अ, रेवेन्यू अगर आप देखोगे अच्छी ग्रोथ, बहुत ही मतलब बढ़िया ग्रोथ देखने को मिली है। बट एक प्रॉब्लम आपको बताते हैं इसके अंदर क्या है। ये स्टॉक लिस्ट हुआ है, स्टॉक लिस्ट हुआ है देखें यहाँ पे बैक इन 2018 एंड इसके अंदर ना अभी भी एक ओवरहैंग बना हुआ है, मतलब कुछ प्राइवेट इन्वेस्टर्स के पास में शेयर है एंड वहाँ पे एक सेलिंग प्रेशर का फियर रहता है, तो वो एक ब्रॉड चीज़ है जो इस स्टॉक को इफेक्ट करती है अभी। नेट प्रॉफिट अगर आप देखोगे अच्छी ग्रोथ है, बॉटम लाइन देखोगे अच्छी ग्रोथ है। अब इसमें दो तरीके होते हैं बाइंग करने के, वो डिस्कस करते हैं। पहले एक बार शेयर होल्डिंग पैटर्न भी आप देख लीजिए। एफ आई आई एस ने स्टेक बढ़ाया, डी आई एस ने स्टेक बढ़ाया, एक अगेन हेल्दी साइन है। एंड अभी तक यहाँ पे तो कोई डिविडेंड रिकॉर्ड नहीं दिखा रहा है। देखो, अ, दो तरीके होते हैं इन स्टॉक्स में बाइंग करने के जो बेसिकली डाउन ट्रेंड के अंदर होते हैं। जैसे ये वाला स्टॉक जो है इस समय पे डाउन ट्रेंड के अंदर है, तो इसके अंदर ब्रॉड तरीके क्या निकलते हैं वो बताता हूँ। काफ़ी सारे जने वेट करते हैं बॉटम बनने का, बट अगर कंपनी अच्छी है, आपको जस्टिफाइड वैल्यूएशंस पे मिल रहा है, तो मुझे लगता है आपको बॉटम बनने का वेट नहीं करना चाहिए। बट हाँ, अगर आप पूछेंगे यहाँ से रिवर्सल्स कब तक आएँगे, देखो रिवर्सल आने में थोड़ा सा टाइम लगता है। रिवर्सल का प्रोसेस तभी चालू होगा जब स्टॉक बॉटम आउट हो जाएगा, तो वैसे देखना चाहिए और वैसे ही समझना चाहिए स्टॉक को। तो, तो अगर आप यहाँ पे इनिशियल पोजीशंस बनाना चालू कर रहे हैं तो वो एक सही जोन हो सकता है पोजीशंस बनाने के लिए। ये आप कोर्स देख सकते हैं वैसे, और ये पहले डालना भूल गए थे इसलिए यहाँ पे कट डालना पड़ा। हाँ, तो हम बात ये कर रहे थे बेसिकली कि यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आप इस स्टॉक में पोजीशन बना सकते हैं बॉटम आउट का बिना वेट करे, बट आपको उसके फिर स्टॉक जो है पेशेंटली आपको बैठना पड़ेगा, होल्ड करना पड़ता है, तो वो एक वैसे देखना चाहिए। हम लोगों ने इनिशियली पोजीशन बनाना चालू करा है, बहुत छोटी पोजीशंस बनाना चालू करा है, और ब्रॉड पोजीशन जब बनाएँगे तो आपको बताएँगे कि किस लेवल पे बाइंग करिए। बट अभी भी क्या है ना, देखो बॉटम क्लियर नहीं है।
हो सकता है बारह सौ साठ रुपये के आसपास में आके बॉटम बन जाए, क्योंकि स्टॉक तो वहाँ हेड होता हुआ नज़र आ ही रहा है, क्योंकि यहाँ अगर आप देखोगे प्रीवियसली एक सपोर्ट जोन है यहाँ पे, तो चांसेस बन रहे हैं यहाँ पे कि स्टॉक इस जोन तक हेड होता हुआ नज़र आ जाए। तेरह सौ तीस रुपये से लेके बारह सौ साठ रुपये तक का जोन है ये, और इसमें अगर आता है स्टॉक तो ये ही बॉटम आउट लेवल हो सकता है, क्योंकि मार्केट तो अब देखो तेज़ी में लगता हुआ नज़र आ रहा है, तो वैसे देखना चाहिए और ये एक अच्छा पोजीशन हो सकता है। बट बॉटम आउट कैसे होगा आपको कैसे पता चलेगा, कभी हम अपडेट नहीं कर पाए तो वो भी बता देते हैं। वैसे तो ऐसा होता है नहीं, हमने अक्सर अपडेट कराई है। और देखो ये वाला जो जोन आ जाता है, अगर स्टॉक ऐसे साइडवेज चला जाता है ना, भले ही for a even a shorter time, तो आपको एक क्लियर इंडिकेशन मिलने लग जाएगा कि स्टॉक बॉटम आउट कर रहा है। क्योंकि अगर आप ऊपर देखोगे यहाँ से स्टॉक आया, अभी तक एक भी ऐसा जोन नहीं बना जहाँ पे आप कह सके कि हाँ स्टॉक ने बॉटम बनाना चालू कर दिया। तो वैसे देखना चाहिए और वही चीज़ है। एंड बाकी तो कोई ब्रॉडली प्रॉब्लम है नहीं कंपनी के अंदर। अगर आपने ऊपर के लेवल पे भी लिया हुआ तो मुझे लगता है रिकवर कर जाएगा स्टॉक बहुत जल्दी, तो वो भी एक फैक्ट है। उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, पसंद आया तो। फिर मिलेंगे नए एपिसोड के साथ में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।